61 नमबर कोश्चन जार्कन सरकार ने जार्कन फीड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पॉलिसी किस वर्स लागू किया और जितना भी कोश्चन दे रहे याद करते हुए चलिए क्योंकि अभी हम रिविजन भी करेंगे तो रिविजन भी करने का काम करेंगे जरूर से जरूर तो 2015 म याद को जार्कन फीड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पॉलिसी 2015 को लागू किया गया जो जानवरों के चारा प्रसंस्क्रन इकायों की अस्थापना के लिए आधार भूत्सरचना निवेश पुरुत्साहन पुरुद्धिकी उन्यन बाजार नेट्वर्क का विकास करने के ल पुरुण अस्थापना एं पुरुद्धिकी के अलावा किसे सदस कि रूप में गयाए राजसरकार के अधिकार्यों के लावा किसे सदस के रूप में गया अधिकी किया गया नगरपालिका के अध्दक्ष को पंचायत के अध्दक्ष को यह सब को समेती के सदस्य बनाये गए पर्तियार पर नीती के तहन । दी जायाने वाली पुरुसकार रासी को उगुरवादी संगठन में संथ अस्थान के आधार पर कितनी स्रेनियों में विभाजित किया गया है तो 10 याद रखोगे तो 10 स्रेनियों में विभाजित किया गया है जार्खन राज की प्रेटन निती कब गोशित की गई तो 2015 में 2015 में ऐसका उद्देश क्या है तो इसका उद्देश रोजगार के आउसरों का निरमार एकरना राज की आए में वर्धी करना प्रेट्टकों की संख्या में विर्धी करना है नेक्स्ट का अंसर दीजिए जार्खन में किस अस्थान पर ओदोगी की विकास केद्र की अस्थापना की गई है तो देखो कि बरही बरही हजारी बाद बरही हजारी बाद या दखेंगे जार्खन सरकार की 2016 की ओदोगी की निती के लागू रहने की अवधी है तो दस वर्स है किते हैं दस वर्स है और जार्खन राज खनीज विकास निगम जे एस अमडिसी के किस अध्यक्ष के कार विवाद में रहे हैं तो विदेश सिंग के कार विवाद में रहे हैं हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड कहा इस्थित है तो धनबाद या दखोगे धनबाद में ठीक है धनबाद में इस्थित है चले नेक्ष एंसर दीए फटाफट जार्खंड में सराब उद्धोग मुख्यता इस्थित है कहा इस्थित है तो राची में याद रखोगे राची में ठीक है महवा गन्न करस और चावल से बनाया जाता है एना शराब जो बनाया जाता जहारकन में महवा गन्ना चावल जो की इसको क्या चावल का साधा मारी बोलते है तेखा राची में नामकुम इस्थित लाहा अनुसंधान संस्थान, राची में किस वर्ष की गई थी इसकी अस्थापना? तो 1925 में कि गये थे 1925 तो आएसेम का स्थापना किया गया था 1926 में पठीकिस से पहले लाका 1925 में नामकुम्य स्थापना किया गया